समेकर्ण बनाना चर का मतलब उसमें कोई बदलाव नहीं हो सकता हूँ तो उसका मतलब पांच ही है वो कभी भी साथ नहीं होगा सो लिफता हूँ तो सो है और दूसरा चीज उसके अंदर होती है चर और चर को पहले समझे चर वह संख्या है जिसके मान में बदलाव हो सकता है अर्थार वो चर या उस चर का मान कभी साथ आ सकता है कभी दस आ सकता है कभी रिणात्मप भी आ सकता है कभी सुन्य भी आ सकता है कभी भिन भी आ सकता है प्रिमे संख्या भी आ सकता है ठीक है? वो क्या होते हैं? हम कोई भी चीज निकालने के लिए उसको assume करते हैं, मानते हैं तो जो मानने की चीज होती है उस वो चर होती है और फिर उसका प्रेणाम हम निकालते हैं समीकर्ण के अंदर चर और अचर बहुत महत्पून होते हैं हमने वियन्जक पढ़े हैं वियन्जक पढ़े हैं, वियन्जक किसके मिलने से बनते हैं चर और अचर के मिलने से जैसे एक्स जमा दो ये भी वियन्जक हो गया या वाई जमा तीन, तीन वाई, दो एक्स ये सारे के सारे क्या है वियन्जक अब माननो मेरे पास ये चीज है तो outta क्षा हो अदे हैं अ जव लो अचार कहें करद सब्सक्राम का जिसके मिलने से बने है चर और अचर कि चर और अचर दो चीजे मोफ़ी और एक जो मुख्य है समता का निशान, बराबर का निशान, यह लिखो कहा ना x is greater than 1, यह एक से बड़ा है, इसमें समता का निशान नहीं है, तो इसलिए समीकड हमारे पास नहीं है, और समीकड में एक और चीज होती है, कि समीकर में दो प तो दुकांदार एक तरफ एक किलो का बाठ रखेगा दूसरी तरफ उसको तोलता जाएगा जब वो दुल्नों बराबर हो जाएगे तो उसको रोग देगा ज्यादा जाएगा तो उसमें से निकाल लेगा चिनी निकर बराबर करना है तो यही चीज है कि बराबर ये समता का निशान दर्शा रहा है कि दोनों पक्स क्या है समान है जितना मान एक्स जमादो का है उतना ही मान चार का भी है तो समीकर्ण समझ गए एक्स जमादो बराबर चार मिदलब दो पक्स है और दो पक्सों में चार और अचल संख्याए है और दो मखों में चर होना ज़ूरी नहीं है इस तीज में इस चाहा यह नहीं है ठीक है न, क्योंकि उसके अंदर कोई चर नहीं है, चर होना जरूरी है, हलाग ये तो संभव भी नहीं है दो ब्राबर्चा, लेकिन फिर भी वैसे अमोमन हमने अंदाजा लगा है, कि ये समीकर नहीं है, समीकर के अंदर समता का निशान, या दुनों पक्सों में चर, एक या एक में भी उसका दोनों में लेकिन कम से कम, एक पक्स में चर होना जरूरी है, और समता करनिशान और दो पक्स हमारे पास होने चाहिए, अभी हम समीकर न बनाना सिखेंगे, हमारे पास कुछ साब्दिक प्रशन ले रखते हैं सब दो में, उनसे हम समीकर बनाएंगे, सबसे चार जोड़े तो य में चार जुड़ेगा नहीं अभी यहाँ पे, चार वाई नहीं होगा वो, ध्यान रखना, वाई जमा चार ही लिखा जाएगा, चर के साथ जोड़ या घटा में कोई संख्या होती है, तो वो ऐसे ही लिखे जाती है, ठीक है? अब दूसरा, एक्स में स प्राप्त होता है, यह भी कर लेगी, एक्स में से कितना गटाएं? प्राप्त होता है, आठ प्राप्त होता है, देखो, एक्स में से प्राप्त होता है, ब्रापर का निचान बीच में संथा का इसाना में लेना है, आगे बी का पांच गुणा, पांच गुणा, किसी भी करें कि गुणा और यहां इतने गुणा है दो का दस गुणा क्या हुगा है यहां इसका मतलब मेरे पास क्या है ? साथ गुणा एक्स ठीक है अब ही बी का पाँच गुणा और तीन का योगफल इसमें तीन और जोड़ना है इसमें तीन और जोड़ना है तीन का योगफल कितना है आमारे पास? 43 है यह आगे मेरे पास 520 जमातीम बराबर है 43 और आखरी T का 1 चोथाई 1 चोथाई का मतलब उसका 4 हिस्सा तो T बटे 4 चोथाई इससे के लिए भागते लिए हिस्से करने के लिए भागते लिए यह दि मेरे पास होता है T का 3 चोथाई तो मैं 3 उपढ़ लेता 3 T बटे 4 आता अब 1 चोथाई है तो 1 इसके साथ उना में है 1 T बटे 4 1 चोथाई का मतलब 1 बटे 4 1 T बटे 4 1 चोथाई रिण उसके बाद रिण रिण का मतलब घटा घटा 2 धन का मतलब जोड़ होता है रिण का मतलब घटा गटा दो आपको क्या देगा? साथ, ब्राबर कर रिशान क्या देगा? साथ. तो लगवाग इसी प्रकार के प्रशन हमारे पास हैं अगे जब आप करेंगे, तो आशाए कि आपको समझ में आ लिए होगे, अब समी करणों को सब्दों में लिखना सीखेंगे, देखें कैसे? अब इन प्रशनों को हम सब्दों में लिखेंगे, जिस प्रकार हम ने सब्दों से इसको समी कर नगा है था, अब समी कर नगों देखो, M गटा साथ बराबर तीब, तो क्या था? M में से साथ गटा में पर, कितना पराब्द होता है? तीन प्राप्त होता है बस सिंपल लिख लिया अब ये पी जमाँ चार प्राप्त लिख लगना आप क्या पी में चार जोड़ने पर प्राप्त होता है या इसमें भी लिखते हैं पी और चार का योग पाच है या एन रिण साथ करने पर तीन आएगा कुछ भी अपनी भासा में भी आप इसको लेश सकते हैं अब ये चार पी घटाती है चार पी यहां क्या बताया था? गुना हाँ यहां पर गुना होगी चलिकें पी का चार गुना और उसके बाद क्या था है? पी के चार गुने से क्या हो रहा है? पी के चार गुने में से घटाया जा रहा है दो तो पी के चार गुना रिण है दो आपको क्या देगा? क्या दे रहा है? साथ देगा ठीक है आगे एम इसका चार है तो तीन बटे चार गुना तो तीन चोथाई कि M का 3 चोधाई 3 है वास को चार से भाग देने पर 3 प्राप्थ होता है अपनी भासा में भी आप इसको लिख सकते हैं जैसा आपको यह दिखाई दे रहा है तो आसा है कि यह प्राशना आपको समझ में आ अगये होगे अब यह प्रस्टावा लिख कीजिए और अपने झाले